नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उलगुलान न्याय महारैली में चारों ओर दिखे हेमंत सोरेन। झारखंड की राजधानी रांची के धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में रविवार को हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के विरोध में उलगुलान न्याय महारैली का आयोजन किया गया। इसमें देश के अलग अलग हिस्से से इंडिया के घटक दलों के नेता शामिल हुए। सभी ने एक स्वर में कहा है कि अगर भारतीय जनता पार्टी को मिलकर नहीं रोका गया तो देश का संविधान खतरे में पड़ जाएगा, देश का लोकतंत्र खतरे में पड़ जाएगा। बता दें, भाजपा विरोधी महागठबंधन इंडिया की इस महारैली की सबसे खास बात यह रही कि प्रभात तारा मैदान में चारों ओर हेमंत सोरेन ही दिख रहे थे। दरअसल बड़ी संख्या में लोग यहां आए थे जिन्होंने हेमंत सोरेन का मुखौटा पहन रखा था। उन्होंने वैसी ही ड्रेस पहन रखी थी जैसी झारखंड की पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहना करते हैं। एक शख्स जिसने हेमंत सोरेन का मुखौटा लगा रखा था, वहीं हाथ में तीर धनुष भी ले रखा था। बता दें कि महारैली के लिए बने विशाल स्टेज के दोनों ओर हेमंत सोरेन और अरविंद केजरीवाल के कटआउट भी लगे थे। झारखंड के इंटर कॉलेजों में सीटें हुई कम। झारखंड के इंटर कॉलेजों में एडमिशन के लिए जैक ने सीटें कम कर दी है। स्थापना अनुमति प्राप्त कॉलेजों में प्रत्येक संकाय में एक सौ अट्ठाईस, अस्थायी प्रस्वीकृति प्राप्त इंटर कॉलेजों में हर संकाय में तीन सौ चौरासी, डिग्री संबद्ध कॉलेजों के हर संकाय में दो सौ छप्पन, जबकि अंगीभूत कॉलेज के प्रत्येक संकाय में कुल तीन सौ चौरासी सीटें तय की गई है। साथ ही स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्पष्ट कर दिया है कि अगर किसी कॉलेज ने तय सीट से अधिक पर विद्यार्थियों का दाखिला लिया तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल उनका पंजीयन नहीं करेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने इस संबंध में सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र भेजा है। साथ ही सभी इंटर कॉलेजों को प्रिंसिपलों को भी इस संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश देने को कहा है। कांग्रेस ने रांची से अश्विनी को दिया टिकट। कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव से पहले झारखंड की गोड्डा से अपना प्रत्याशी बदल दिया है। अब पार्टी ने दीपिका पांडे सिंह को हटाकर प्रदीप यादव को अपना प्रत्याशी बनाया है। वहीं रांची से अश्विनी सहाय को अपना प्रत्याशी बनाया है। रविवार को कांग्रेस ने अधिसूचना जारी की है। कांग्रेस ने रांची से अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। इस बार पार्टी ने सुबोध कांत सहाय की बेटी अश्विनी सहाय को टिकट दिया है। वहीं गोड्डा सीट से कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी बदल दिया है। दीपिका पांडे सिंह की जगह प्रदीप यादव को अपना उम्मीदवार बनाया है। बता दें कि कांग्रेस ने पिछले दिनों तीन लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों की सूची जारी की थी, जिसमें धनबाद से अनुपमा सिंह, गोड्डा से दीपिका पांडे सिंह व चतरा से पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी को अपना प्रत्याशी बनाया था।
2024 में एनडीए की सरकार बनाना आदिवासियों के लिए खतरनाक, कल्पना सोरेन। Jharkhand की राजधानी रांची के धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में रविवार को इंडिया गठबंधन की ओर से उलगुलान न्याय महारैली आयोजित की गई। देश भर के नेताओं ने महारैली के जरिए सियासी शक्ति का प्रदर्शन भी किया। बता दें, Jharkhand के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने जय Jharkhand के साथ लोगों का स्वागत किया। उन्होंने मंच से हेमंत सोरेन का भावुक खत पढ़ा। हेमंत सोरेन ने पत्र के जरिए संदेश दिया है कि 2024 में एनडीए की सरकार बनी तो ये सरकार आदिवासियों के लिए खतरनाक साबित होगी। केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल कर उन्हें जेल में डाल दिया गया है। यही वजह है कि वे महारैली में उपस्थित नहीं हैं। पत्र के जरिए जेल से संदेश भिजवाने पर मजबूर हैं। बिहार की महिलाओं पर Jharkhand के गिरिडीह में ईंट पत्थर से हमला। बिहार के नवादा जिले की महिलाएं एवं युवतियां शादी समारोह में भाग लेने Jharkhand के गिरिडीह जिले के बरहमसिया गांव में आई हुई थी। शादी के बाद वे बिहार लौट रही थी। इसी दौरान गिरिडीह में ही महिलाओं व युवतियों को कुछ लड़कों ने अश्लील इशारा करना शुरू कर दिया। उनकी गाड़ी पर पत्थर फेंकने लगे। इसका विरोध करने पर लड़कों ने अपने साथियों को बुलाकर उनकी गाड़ी पर हमला कर दिया। इसमें तीन महिलाएं घायल हो गई, एक की हालत गंभीर है। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। उन्हें देखते ही लड़के भाग खड़े हो गए। पुलिस ने घटनास्थल से दो बाइक भी जब्त किए हैं। बता दें, गिरिडीह जिले के गांवा थाना क्षेत्र के भेलवा गांव के पास विवाह कार्यक्रम से लौट रही महिलाओं व युवतियों ने जब छेड़छाड़ का विरोध किया तो उन पर ईंट पत्थर से हमला कर दिया गया। Jharkhand में 22 व 23 अप्रैल को बारिश। चिलचिलाती धूप और उमस के बीच Jharkhand में मौसम का मिजाज फिर बदलने और लोगों को राहत मिलेगी। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 22 और 23 अप्रैल को राज्य में बारिश के आसार हैं। कहीं कहीं गरज के साथ वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। वहीं 25 अप्रैल को कोल्हान व संताल के जिलों में कहीं कहीं लू चलने को लेकर चेतावनी जारी की गई है। इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया। बता दें, Jharkhand में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदलने और बारिश होगी। इससे तपती गर्मी और लू से परेशान लोगों को राहत मिलेगी। तापमान में गिरावट से मौसम खुशनुमा होगा। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 22 अप्रैल को राज्य के दक्षिणी भागों और कहीं-कहीं बारिश हो सकती है। गिरिडीह के टायर गोदाम में आग, तीन लाख का नुकसान। Jharkhand के गिरिडीह जिले के पचम्बा थाना क्षेत्र के शांति नगर में रविवार को टायर गोदाम में असामाजिक तत्वों ने आग लगा दी। इससे अफरा तफरी मच गई। आग लगने की खबर मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और आग बुझाने में जुट गई। कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस हादसे में करीब तीन लाख का नुकसान हुआ है। बता दें, गिरिडीह शहर के पचम्बा थाना के पीछे बाजार समिति के समीप शांति नगर में रविवार की दोपहर संकट मोचन नामक टायर गोदाम में असामाजिक तत्वों ने आग लगा दी थी। आग लगने से इलाके में अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया।
उलगुलान न्याय महारैली से पहले बीमार पड़े राहुल गांधी। Jharkhand की राजधानी रांची में आयोजित उलगुलान न्याय महारैली में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी शामिल नहीं हुए। बताया गया कि अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई, जिसकी वजह से उन्होंने रांची के कार्यक्रम को रद्द कर दिया है। रांची के धुर्वा स्थित प्रभात तारा मैदान में भीषण गर्मी के बीच भारी संख्या में अलग अलग दलों के समर्थक अपनी पार्टी के झंडे के साथ उलगुलान न्याय महारैली में शामिल होने के लिए पहुंचे थे। भारतीय जनता पार्टी विरोधी महागठबंधन इंडिया ने Jharkhand के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के विरोध में रांची के प्रभात तारा मैदान में एकजुट होने का ऐलान किया था। गुमला के आधा दर्जन गांव के लोग करेंगे वोट का बहिष्कार। गुमला जिले के घोर नक्सल प्रभावित बिष्णुपुर प्रखंड के पूर्वी पठार क्षेत्र के लगभग आधा दर्जन गांवों ने वोट बहिष्कार करने का फैसला लिया है। इस कड़े निर्णय की बड़ी वजह सड़क नहीं बनना है। रविवार को हाड़ू रीसा पाट उप स्वास्थ्य केंद्र के समीप गांव के ग्राम प्रधान ननकू खेरवार की अध्यक्षता में बैठक हुई है। ग्रामीणों ने बताया है कि आज़ादी के छिहत्तर वर्ष बीत जाने के बाद भी प्रखंड के पूर्वी पठार क्षेत्र के लोग बुनियादी सुविधाओं से वंचित हैं। वे लोग वर्षों से प्रखंड मुख्यालय से लेकर हाड़प होते हुए चिरोपाट, इटकिरी से रीसापाट एवं हिसिर से बेथड़ तक सड़क निर्माण की मांग करते आ रहे हैं। रांची में इंडिया महारैली में हंगामा, आपस में भिड़े कार्यकर्ता। Jharkhand में विपक्ष की महारैली के लिए पूरे देश से कई राजनीतिक नेता रांची आए हुए हैं। दिल्ली के रामलीला मैदान में आयोजित रैली के बाद ये इंडिया गठबंधन की दूसरी महारैली है। इस बीच कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। बता दें, रैली के दौरान ही कुछ कार्यकर्ता आपस में भीड़ पड़े, जिसके बाद जमकर हंगामा हुआ। इस दौरान कार्यकर्ता एक दूसरे पर कुर्सियां फेंकते भी नजर आए हैं। कई लोग खुद को बचाने के लिए इधर उधर भागते भी नजर आए। इस दौरान कार्यकर्ताओं के घायल होने की भी खबर है। इस घटना का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें कार्यकर्ता एक दूसरे पर कुर्सी फेंकते नजर आ रहे हैं। हमने हक मांगा तो जेल में डाल दिए गए, हेमंत सोरेन का पत्र। रांची में इंडिया गठबंधन की महारैली आयोजित की गई, जिसमें कुल चौदह राजनीतिक दलों के दिग्गज नेताओं ने शिरकत की है। इसी दौरान Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने रैली को संबोधित करते हुए हेमंत सोरेन का पत्र पढ़कर सुनाया। इसी के साथ उन्होंने कार्यकर्ताओं से इनकलाब जिंदाबाद का भी नारा लगवाया। हेमंत सोरेन ने अपने पत्र में लिखा, 2024 का चुनाव चल रहा है, आज देश विषम परिस्थितियों में है। 2014 से केंद्र में भाजपा की सरकार है, गैर भाजपा राज्यों को परेशान किया जा रहा है। आपको बंदी पत्र के माध्यम से संदेश देना पड़ रहा है। Jharkhand के लोग गरीब हैं, राज्य गरीब नहीं। हम हक मांगते हैं तो जेल में डाल दिया जाता है। केंद्र सरकार ने पूरे देश को ठगा है। पत्र में आगे कहा गया, परिसीमन के दौरान आदिवासी सीट घट जाती है। शिबू सोरेन ने जब आवाज़ उठाई तब भाजपा को पीछे हटना पड़ा। इस बार भी चुनाव के बाद परिसीमन होना है, आदिवासी प्रतिनिधित्व घटेगा। उन्होंने कहा, भाजपा विपक्ष शासित राज्यों में सरकारें गिराने का काम कर रही है, लेकिन हम लोकतंत्र को विफल नहीं होने देंगे।
गर्भवती महिलाओं को अब कानूनी मदद। Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार ने रविवार को दो नई योजनाओं की शुरुआत की है। इसके तहत वृद्धा आश्रम में रहने वाले और जेलों में बंद गर्भवती महिलाओं को कानूनी सहायता प्रदान की जाएगी। रविवार को न्याय सदन में दोनों योजनाएँ लॉन्च की गई। इसमें पूरे राज्य के legal and defence council system मौजूद थे। कार्यक्रम का उद्घाटन झालसा के कार्यपालक अध्यक्ष और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद ने किया है। जस्टिस प्रसाद ने कहा है कि एलडीसी की पहली बैठक है, इसमें वह अपने कानूनी कौशल को कैसे बढ़ाएँ और उनके कैसे लाभ उठाएँ ताकि कानूनी सेवा प्राधिकार अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के उद्देश्य और इरादे को हासिल किया जा सके, इसकी जानकारी दी जा रही है। सुदेश महतो ने जेएमएम कांग्रेस पर बोला हमला। लोकसभा चुनाव में विपक्ष के पास कोई संकल्प नहीं है और न ही मोदी का कोई विकल्प है। ये बातें डिमना के जमशेदपुर में रविवार को लोकसभा स्तरीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने कही है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 400 सीट का लक्ष्य दिया है, इसलिए हमारा दायित्व है कि हम Jharkhand की सभी 14 सीटें जीतकर उन्हें तोहफा दें। इसके लिए सभी तैयारी में जुट जाएँ। पिछले चुनाव में हम 12 सीट जीते थे, इस बार Jharkhand में एनडीए गठबंधन का लक्ष्य सभी 14 सीट जीतने का है। सम्मेलन की अध्यक्षता पार्टी के जिला अध्यक्ष कन्हैया सिंह और मंच संचालन अप्पू तिवारी और प्रकाश विश्वकर्मा ने किया है। जमशेदपुर ने जीता जूनियर स्टेट बास्केटबॉल चैंपियनशिप का खिताब। जमशेदपुर की बालक टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए केपीएस मानगो में आयोजित चौबीसवीं sub junior state basketball championship का खिताब जीत लिया है। रविवार को खेले गए बालक वर्ग के फाइनल मैच में जमशेदपुर की टीम ने जैप एक को सैंतालीस चौंतीस से मात देकर खिताब अपने नाम किया है। जैप एक के आर्यजीत बेस्ट स्कोर रहे हैं, वहीं उन्होंने कुल 20 पॉइंट बनाए। ईस्ट सिंहभूम की टीम को तीसरा स्थान मिला। वहीं बालिका वर्ग के फाइनल में भी जमशेदपुर की टीम ने जैप एक को तैंतीस छब्बीस से मात देकर चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है। रांची में तेजस्वी यादव गाने लगे गीत। Jharkhand की राजधानी रांची के प्रभात तारा मैदान में आयोजित उलगुलान न्याय महारैली में तेजस्वी यादव ने एक गीत सुनाया। इस पैरोडी के जरिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। राष्ट्रीय जनता दल के नेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गोविंदा की फिल्म का गाना गाया है। इससे पहले उन्होंने पीएम मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर जमकर निशाना साधा। पीएम मोदी को झूठ बोलने की फैक्ट्री करार देते हुए कहा है कि वह इतना झूठ बोलते हैं कि गोबर को भी हलवा बना देते हैं। तेजस्वी ने कहा है कि पीएम मोदी बोलने से पहले कुछ नहीं सोचते। बिहार आए तो बोले कि जमाना बदल गया है, टेक्नोलॉजी का जमाना है, क्या लालटेन मोबाइल को चार्ज कर सकता है। तेजस्वी ने कहा है कि मोदी जी गड़बड़ा गए हैं, इंडिया अलायंस से वे डरे हुए हैं। धन्यवाद।